गाइस आज मेरा इच्छा पूरा होने वाला है। मैंने जो मतलब दिल से ही ख्वाहिश किया था, एक ख्वाहिश तो वो पूरा होने वाला है। तो गाइस पता है आज है Bakra ईद और Bakra ईद के सुबह सुबह आज मैं बनाऊंगी दो टाइप की सेवई। तो गाइस दूध सेवई और ये जो और एक सेवई, दोनों टाइप का सेवई आज दिन का शुरुआत है, मीठा से ही शुरू करना चाहिए। हाय गाइस, आप सब कैसे हो? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। सो गाइस चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। तो गाइस सुबह सुबह तो बहुत पहले उठे थे, पहले तो बेटे को नहला धुला के मस्जिद भेज दिया नमाज़ के लिए और फ़िलहाल बेटा घर भी आ गया। और मैं उस टाइम पे ना तो थोड़ा बहुत घर का सफाई, झाड़ू पोछा वगैरह सब कुछ करके और नहा धो के भी ये देखिए सेवइयाँ बना लिया। तो सेवई में दो टाइप का आज सेवई बना रही हूँ, एक तो दूध सेवई और और एक सेवई बनाऊँगी। तो गाइस आज तो मतलब pahli बार मैंने जो एक ख्वाहिश किया था कि qurbani करना है, बट वो खा मतलब छोटा सा ख्वाहिश जो मैंने किया था, अल्लाह ताला वो खा मतलब ख्वाहिश पूरा कर दिया। तो आज जो मैंने मतलब होता है ना कि दिल से अगर कुछ इंसान चाहता है तो अल्लाह ताला सचमुच सुन लेता है। और फ़िलहाल आप लोगों को तो मैंने दिखाया था कि बकरा आ गया है और बकरा मस्जिद में रखा हुआ है, क्योंकि हम अपने घर पे नहीं रख सकते। लोगों की बहुत सारी बातें हैं और लोग तो उल्टा सीधा भी बोलते हैं, तो इसीलिए छोड़ो, जो मुझे पसंद है मैं तो वही करूँगी और मुझे सिर्फ अल्लाह को राज़ी करना है, दुनिया में किसी इंसान से मुझे कोई मतलब नहीं है। तो गाइस देखिए यहाँ यहाँ पे ना मैंने सेवइयाँ थोड़ा सा घी में थोड़ा सा अच्छी तरीके से इस यहाँ पे घी डाल के थोड़ा सा फ्राई कर लिया, उसमें दूध डाल दिया, थोड़ा सा काजू और किशमिश था ड्राई फ्रूट्स, और ना थोड़ा सा चीनी डाल दिया और ये दूध सेवई मैंने बना लिया। तो गाइस जैसे कोई ईद हो ना, ईद में अगर कुछ मीठा ना होना एकदम शुरुआत नहीं होना, मतलब अच्छा शुरुआत के लिए मीठा तो बहुत ज़रूरी है। और दिन के शुरुआत के बाद मतलब ये तो मीठा नमाज़ पढ़ के मीठा कुछ खाना चाहिए पढ़ के, और ये Bakra ईद में भूखे ही नमाज़ पढ़ना चाहिए। और जो रमज़ान का ईद होता है ना, उस ईद में मीठा कुछ खा के ही नमाज़ पढ़ा जाता है। तो बेटा घर पे आ, आए थे तो मैंने सोचा कि सेवइयाँ बना लेते तो आके ही खाएंगे ना सब लोग। तो देखिए ये ये एक टाइप का सेवई मैंने बना लिया और एक दूध वाला सेवई। तो गाइस दोनों ही खाने में अच्छा है। और फ़िलहाल नमाज़ हो गया है और फ़िलहाल मेरा बेटा फिर जाएगा वहाँ पे, क्योंकि qurbani होने वाला है। और जब खुद के जो कोई भी मतलब बकरा वगैरह qurbani होता है ना, तो घर वाले रहना चाहिए वहाँ पे। तो बेटे को मैंने बोला था, मम्मी पापा सब लोग गए थे तो वहाँ पे रहना चाहिए और देखना भी सुन्नत है। तो गाइस यहाँ पे देखिए मैंने सेवैयाँ बना लिया है और यहाँ पे बकरा भी नहला धुला के, ये मतलब उन लोगों ने ही नहला धुलाया था। तो देखिए इसका ही मतलब कुर्बानी कर रहे तो देखिए कुर्बानी का जो जितना भी जितना भी मतलब गोश्त है ना तो सब उन लोगों ने थोड़ा सा रख लिया और थोड़ा सा मतलब जो कुर्बानी का गोश्त है ना घर में भेज दिया। तो गाइस यहाँ पे उन लोगों ने ही सब कुछ किया है, इसका जो बोटी वगैरह सब कुछ उन लोगों ने ही किया। और बहुत ही मस्जिद का जो इमाम है बहुत ही मतलब आसान तरीके से मेरे लिए बहुत ये कर दिया। और क्योंकि और बगल वाले कुत्ता जो है ना बहुत भौंकते, मैंने बोला ना उसको खिलाते कुछ नहीं है। और वो बहुत ही मतलब भूख के मारे तो इंसान हो ही जाता है और दूसरे कुत्ते को देख के भी चिल्लाते। तो गाइस यहाँ पे मैं यहाँ पे जो मटन है ना इसको बांटने के लिए हिस्सा कर रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे कुछ मतलब बांटना तो ज़रूरी है और ख़ुद के लिए ज़्यादा से ज़्यादा कम रखना ही चाहिए, सब बांट देना चाहिए। यही मतलब कुर्बानी का जो जो मतलब नियम है ना, यही होता है। और मैं यहाँ पे गोश्त को बांटूँ, बांटने के लिए यहाँ पे हिस्सा कर रही हूँ, क्योंकि मतलब मिला जुला के दिला, देना पड़ता है ना, हड्डी और गोश्त सब कुछ मतलब मिला जुला के देना पड़ता है। तो यहाँ पे मटन को मैंने हिस्से में कर लिया और ये इसको सिन्नी कहा जाता है। इसको ना थोड़ा मतलब जैसे कोई अगर ना भी खाए, कोई कोई होता है ना कि मटन नहीं खाता, मैं भी नहीं खाती पता है, तो सिन्नी के हिसाब से थोड़ा सा ऐसे मैं खा लेती हूँ, क्योंकि ये कुर्बानी किया हुआ गोश्त है, इसको तो खाना बहुत ही अच्छी बात है। थोड़ा सा खा लेना कोई बात नहीं, कि ज़्यादा खाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो गाइस यहाँ पे देखिए मैंने तो पैकेट पैकेट में मतलब बांटने के लिए मैंने तीस घर के लिए यहाँ पे मतलब हिस्सा किया है और सबको बांट दिया मम्मी ने। और यहाँ पे मैंने कुछ रखा था और हमारे घर में जो किराएदार है ना उन लोगों ने भी बोला कि कोई कोई बोल रहा है कि कच्चा मटन लेंगे और कोई कोई बोल रहा है पका के खिलाओ, मतलब बना के इसका मटन का मटन भून के अच्छी तरीके से इसको पका के मुझे खिलाओ। तो मैंने बोला थोड़ा सा इन लोगों के लिए भी रख देते हैं और अच्छी तरीके से यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मटन ले लिया और मतलब ज़्यादा से ज़्यादा मैंने जैसे मैंने बोला ना तीस लोगों में मैंने बांट दिया। और तो रिलेटिव कुछ है ना जिसको थोड़ा ज़्यादा ही देना पड़ता है, क्योंकि उन लोगों के लिए थोड़ा सा ज़्यादा नहीं देंगे तो ख़राब लगता है ना। तो गाइस देखिए यहाँ पे मटन को मैं भून रही हूँ अच्छी तरीके से, मसाला वसाला डाल के भूनना पड़ेगा। और यहाँ पे कढ़ाई में ना थोड़ा सा इसमें हड्डी वगैरह है ना, तो इसको ना पकाने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा था। तो मैंने मैंने मम्मी को बोला कि थोड़ा एक बड़ा कढ़ाई है ना जिसमें मैंने सेवइयाँ रन बनाया था सेवई, तो वो कढ़ाई मम्मी ने धो दिया, तो इसमें ही मैंने ट्रांसफ़र कर लिया। तो इसी में ही इसको अच्छी तरीके से भून के इसको ना कुकर में डाल दी।
सो गाइस वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कमेंट शेयर कीजिए, बहुत सारा प्यार दीजिए। सो गाइस इस्लाम में आके pahli बार मैंने ये मतलब qurbani जब किया तो दिल को बहुत ही सुकून मिला सचमुच। मतलब क्योंकि हम इंसान, हम लोगों के बस में सिर्फ एक ही है कि हम लोग अल्लाह को कैसे भी करके राज़ी करें। और ये दिन ना एक अलग सा फीलिंग, जो लोग qurbani देते हैं उन लोगों को पता ही है। तो ये मतलब खुद के लिए जितना भी कम हो कम रखे और दूसरों में बांटने से जो सुकून मिलता है ना, सचमुच बहुत अच्छा लगता है। और गाइस यहाँ पे मैंने कुछ रखा था मटन, वो बोले मैंने बोला किराएदार और पापा खाएंगे क्योंकि हम लोग तो नहीं खाएंगे, सिर्फ सिन्नी के हिसाब से थोड़ा थोड़ा मुंह में देंगे क्योंकि ये तो सिन्नी है, ये तो qurbani का गोश्त है, इसको थोड़ा सा मुंह में डालना बहुत ही ज़रूरी है, सिर्फ थोड़ा सा। तो इसको मैंने कुकर में डाल दिया और कुकर में कुछ सीटी लगा लेंगे तो बहुत ही मतलब अच्छी तरीके से पक जाएगा। सो गाइस देखिए बन चुका है मटन। और गाइस आज का वीडियो यहाँ पे ख़त्म करती हूँ, मिलती है फिर अगले ब्लॉग में। Bye bye guys.